हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम आपको टूलिप सलवार बनाना बताएंगे जिसके लिए हमने दो मीटर प्रेंटेड कपड़ा लिया है इसी दो मीटर कपड़े में से हम आपको बहुत प्यारी सलवार बनाना तो चलिए इसकी कटिंग की वीडियो सुरू करते हैं कटिंग और स्टीचिंग दोनों ही है तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तो देखिए सबसे पहले जो हमारा ये कपड़ा है इसको हम चार फोल्ड में बिछाएंगे जैसे कि हम अपनी कुड़ती के लिए लिए कि चार फोल्ड में हो गया है से अब ऑच्छे से बरावर करके जहांसे भी कम जाता हूँ इसको पहले बरावर ये खुले की साइड ये बंद की सैड है और देखिए इसमें अनगारा एक्सटरा होग हमारा घंची एक्सट्रा होगा वहारा अदा ये उससे हम तरब से अब यहां से गोलाई आएगी इस में वहांफ। तरब से अब यहांसे लेते यहांसे असन लेते हैं। तो 2 इंच मैंने चोड़ाई में लगाया और 11 इंच मैंने लंबाई में लगाया देखिए फिर से मैंने 2 इंच लगाया और फिर से ऐसे सीधी लाइन ड्रो करके सीधी लाइन ड्रो करके और इस तरीके से गोलाई कर देंगे यहां से यह देखे हमें गोलाई कर दी इसकी ॉर अब उसके बाद यहां से हम निसान लगाएंगे 10 इंच पे ठीक है खुले की साइड से 10 इंच पे निसान लगाने के बाद और इस तरुके से इसमें गोलाई दे देनी in आप फिर आपको कुछ भी नहीं करना है ऐसे गोलाई दे देनी है 10 इंच पे निसान लगाने के बाद खुले वाली साइड से आसन है खुले वाली साइड से गोलाई के लिए निसान लगाना है मैंने सीधा लगा के फिर से गोलाई दी है अब उसके बाद इसकी देखिए cutting जैसे गोलाई दी है उसी तरीके से cutting कर लेंगे इसकी पूरे की ही यहां से इस तरीके से लेते हुए जाएंगे इसको यह देखिए और पूरे में ही इसकी जहां तक भी drafting आई हुई है वहीं तक इसकी गोलाई कर देंगे तो इसमें से मेरे दो पार्ट निकलेंगे बैक और फ्रेंट के यह थोड़े बहुत धागे वागे रहा है उनको हम यहां तक कट करके इसको यहां से छोड़ देंगे अब इसका आसन कट कर लेते हैं तो यह आसन बंद वाली साइड से होगा और जो पार्ट उपर से बंद है यह वाले जहां से हमारी बैल्ट आएगी वहां से भी इसको हम ओपन कर लेंगे इस तरीके से यहां से हमने इसको ओपन कर लिया है अब यहां से थोड़ा सा छोटा बढ़ा है इसको भी अच्छे से हम बरावर कर लेते हैं तो देखिए यहां से हम अब इसको खोल के दिखाते हैं आपको तो देखिए यहां से देखिए इस तरीके से दिखाई देगी हमारी सलवार आपको ऐसे यह इसका आसन है और यह इसकी गोलाई वाली साइड है अभी थोड़े आप कन्फ्यूज होंगे देखके ले पहले आप कटिंग करके कम्प्लीट करिए अब देखिए सबसे पहले आप दोनों सीधी साइड मिला लीजिए और जैसे आसन को मैंने रखके आपको फर्स पे दिखाया इसे मुसी तरीके से पहले इन आसनों को दोनों साइड से जोइंट कर दीजिए एक कहीं से भी हटाना नह लगा देंगे इस तरीके से सीधा करके ताकि अच्छे से मजबूत रहे अब देखिए अब ये खोलने के बाद कुछ इस तरीके से दिखाई देगा मैंने खोल के इसको आसन को खोल के इस तरीके से दोनों पैरों में डिवाइड कर दिया है अब हम क्या करेंगे कि इसके कौने कर लेंगे सिल लेंगे जो इसके कौने हैं गोलाई वाले जो हमने कट किये थे उनको हम पूरा ही सिलाई कर लेंगे देखिए बिल्कुल पतला पतला सिन्ना है आदा से एक इंच तक कपड़ा आपको इसमें दवाना है वरना आदा इंच में ही काम चल जाता है वरना आप इस पे इंटरलोक पी को भी करा सकती है और ये मेरी थोड़ी खुली सल्वार होगी ये दो तरीके से बनती है एक थोड़ी टाइट बंद बनती है और एक थोड़ी खुली तो देखेमें मैंने चारो कौने इसके मनलब ये वाले भी और दोनों साइड के दिख रही हों आपको अब इसे करना कैसे है वो आप तरीका आप देखिए सबसे पहले आपकी जितनी भी कमर है उसका चोथा हिस्सा ले लीजिए और उसमें 2 इंच जादा ले लीजिए तो देखिए मैं यहां से निसान लगा रही हूँ 10 इंच पे जैसे हमारी कमर है 40, 40 का आएगा 10 और 10 में 2 इंच एक्स्ट्रा तो हम यहां से इस तरीके से 10.5 इंच पे लगा रहे हैं मैं जादा इसे लूज नहीं रखोंगे आप चाहें तो अब ऐसा ही निसान में इस साइड लगाऊंगे अब इन दोनों को हम इस तरीके से मिला के और यहां पे ऐसे पकड़ के दोनों पार्ट को अब हम यहां पे ऐसे कट लगा देंगे ताकि हमें यह पता रहे कि हमें यहां तक इसमें अपनी बेल्ट लगानी है अब देखिए मैंने यह चारों पार्टों पर हमारे कटा आ गई है अब देखिए कटा आ गई है बिल्कुल कमर के हिसाब से ही हमने इसको रखा है कपड़े को अब हम क्या करेंगे कि जैसे हमारा ये दोनों पार्ट अभी open है ठीक है अब हम यहां से निसान लगाएंगे 2 इंच पे और इधर भी 2 इंच पे अब इन 2 इंच पे इधर ये मैंने back पार्ट में लगाया है अब हम इनकी plate डालेंगे तो सबसे पहले हम देखिए इस कपड़े को ऐसे अंदर वाली साइड को इसी दो इंच वाले कपड़े तक फोल्ड कर देंगे इसको मैंने इसको उठाए और जो दो इंच पे मैंने निसान लगाया था वहां तक इसको बिल्कुल इसके साथ ही अटेच कर दिया है अगर थोड़ा बहुत जादा बैठ रहा है तो उसकी आप प्लेट भी डाल सकती है वैसे जादा नहीं बैठेगा जब फिक्स लिया है तो अब यहां से पिन लगा देंगे क्योंकि यह इसमें सबसे में है सीखने वाली चीज तो देखिए अब यहां पे थोड़ा सा एक्ष्टा आ रहा है तो यहां पे मैं एक प्लेट डाल दूँगी और एक प्लेट छोटी सी मैं यहां पे डाल दूँगी यह बैक की प्लेट होंगी हमारी इस तरीके से अब जो दूसरा वाला पार्ट है उसको भी सेम हमें ऐसे ही करना होगा यहां से देखिए अब इसको इसके उपर हम ऐसे रख देंगे यह उपर आ जाएगा अब इसके यहां से देखिए यहां पे भी हमें एक प्लेट डाल देंगी चोटी सी ज्यादा बड़ी नहीं बहुत चोटी स तो हमारा ये एक पैर वाला हिस्सा बिल्कुल कम्प्लीट हो चुका है यानि कि ये पार्ट तो ओपन ही रहते हैं लेकिन इनको हम अंदर साइड करके इसको इस तरीके से करते हैं ताकि हमारी जो स्किन है वो दिखे न तो देखिए अब हम इसको भी ऐसे अंदर की साइड मोड करना है ये देखिए वो 2 इंच कपड़ा चोड़ के फिर उसके बाद जितना भी बच रहा है उतने में देखिए दो इंच मीरा चूट रहा है वालग प्लेट ने कर देंगे तो देखिए एक प्लेट में यहांपे डाल दोंगे ऐसे और यहांपे भी पिन लगा दोंग क्योंकि यहीं इसमें सीखने वाली चीज है बाकी इसमें कुछ भी नहीं है अगर आप यह दो तीन चीज सीख जाओगे तो आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी टुरिप सलवार बनाने में आप इसी तरीके से बंद भी बना सकती हो तो देखिए यह इस तरीके से आ के नहीं है लेस loss लगाए बहुत अच्छी लगती है अब हम क्या करेंगे कि देखिए इसको सिलाई करेंगे। मैं से इसको सिलाई करेंगे। और शिलाई हम इस तरीके से करेंगे कि पहले हमने देखिए एक छोटा सा PCC में से दो मीटर कपड़े में से निकाल लिया था इसको इसकी जो चोड़ाई है वो मेरी तीन इंच है अब डेड़ इंच रह जाएगा देखिए मैं इसको इस तरीके से रख रही हूं बिल्कुल आस और मैंने यह बिल्कुल जितना मेरा बचेगा मैं बचा दोंगी मैंने एक सीधी पट्टी ले रखी है और इसको मैं एसे ही पूरे आसन में ऐसे घुमाके जैसे हम बैल्ट लगाते हैं सल्वार में प्लाजो में बैल्ट लगाते हैं सिर्फ सेम वही मैं थड़े इसमें आप की सिलवार एक दम परफेक्ट बनेगी अब देखिए इसको ऐसे ही घुमाब देते हैं पूरे राउंड में लगा के अब जितनी भी हमारी एक्स्ट्रा होगी इसको कट कर देंगे तो देखिए यह पूरी यहां तक लग चुकी है आप देख सकती है कितने अच्छे से लगी है इसको मैंने इस तरह से रखा है, एक्स्रा इससे पियंकि मैं हमें इलस्टिक डालके और को-प्त बंद कर दूँँगी हां तक, लास्टिक डालने के बाद और Elastic का मेजर मैं आपको बता देती हूँ कैसे मेजर करना आपको अपनी कमर को ना पिये और अपनी कमर से आपको तीन या चार इंच कम लेनी है Elastic का और उसको थोड़ा खींच के ही लगाते हैं जितनी चोड़ी आपनी Elastic के लिए उतनी ही चोड़ी आपको ये बेल्ट रखनी है तो देखिए मेरी Elastic है ये भी करीबन 1.5 इंच चोड़ी है तो ये मैंने बेल्ट के बरावरी ली है अब इसको हम इस तरीके safety pin की सायता से पूरे में डाल लेंगे जैसे नाड़ डालते हैं अब देखिए हमने पूर डाल ली है अब इसको हम यहां से बिल्कुल अच्छे से लॉक करके और जो हमारा थोड़ा सा open हिस्सा है उसको भी इसके साथ ही हम सिलके और बंद कर देंगे बिल्कुल फिर हम आपको इसका final look दिखाएंगे तो आप भी प्लीज अगर थोड़ा बहुत भी कहीं पर आपको समझ में नहीं आया हो तो मुझे कमेंट करके बताएगा मेरे से जितना बन सकेगा मैं आपको अच्छे समझाऊंगी और ऐसे मैंने पूरी-पूरी कोशिस की है कि आप बना के पहन सको इस सलवार को क्योंकि और इसकी जो दूसरी सट डिजाइन है वो भी मैं आपको बताऊंगी देखिए इस तरीके से तो देखिए बनने के बाद में इस तरीके से आई है ये देखिए हवासे थोड़ी उड़ रही है बाकी एकदम सैट है ये तो हमें उम्मीद है कि आपको हमारा ये सलवार का डिजाइन जरूर पसंद आएगा देखिए इस तरीके से बहुत ही प्यारी लगती है टॉप के साथ पहनी किसी के साथ भी पहनी है और मैं आपको जो दूसरा डिजाइन बनता है वो भी जरूर बताऊंगी प्लीज वीडियो को लाइक सेर चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद आप सभी का